हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ triangle चैप्टर से एक और theorem. If in two triangles corresponding angles are equal then their corresponding sides are in the same ratio and hence the two triangles are similar. Okay, suppose ये एक triangle है ए बी सी और ये दूसरा triangle है डी ई एफ। सो अभी ये दो ट्राइंगल्स का जो एंगल्स है, मतलब ये angle A equal to angle D, angle B equal to angle E, angle C equal to angle F. Okay, so ये प्रूफ करना है कि इसका कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का जो रेशियो है, जैसे ए बी और D E is equal to B C E F का रेशियो और ए सी डी एफ का रेशियो, ये इक्वल है, ये कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल है, ये प्रूफ करना है। ओके, सो अभी हम ए बी का इक्वल करके डी ई से ऐसे काट करते हैं। ओके, सो ये पॉइंट है डी पी, जो ए बी है डी पी का इक्वल। ओके, ऐसे हम डी, डी से ए, डी ई से ए बी का इक्वल लेंथ लेके डी ई से काट करेंगे, सो हमें मिलेगा D P, D P equal to A B. Similarly अगर हम डी एफ से काट करेंगे ए सी के इक्वल करके, सो ये हो जाएगा डी क्यू, डी क्यू है ए सी के इक्वल। ओके, सो हमें ऐसे काट करना है, फिर पी और क्यू को कनेक्ट करना है, पी और क्यू को कनेक्ट करना है। ओके, अभी हमें क्या मिला, ए बी है इक्वल टू डी पी और ए सी है equal to D Q. Okay, so अभी ये दो triangle का ए बी सी और डी पी क्यू हमें दो triangle मिल गया। ओके, सो दो triangle का A B equal to D P और A C equal to D Q. So और एंग एंगल ए तो एंगल डी के इक्वल है ही, क्योंकि इनिशियली हमने बोला था angle A equal to D, angle B equal to E, angle C equal to F. So angle A equal to angle D, so angle D है triangle D P Q. So अगर हम कंसीडर करते दो triangle A B C triangle और डी पी क्यू triangle, तो ये दो triangle के बीच में ए बी और डी पी इक्वल है, ए सी और डी क्यू इक्वल है, एंगल ए और एंगल डी इक्वल है। So angle, so triangle A B C और triangle डी पी क्यू ये कॉन्ग्रुएंट है दोनों triangle. ओके, ये कॉन्ग्रुएंट triangle है इसका, क्योंकि दो साइड्स इक्वल है, A B equal to D P, A C equal to D Q और angle A equal to angle D. Okay, so ये और ये triangle कॉन्ग्रुएंट है। ओके, सो अगर ये दो triangle कॉन्ग्रुएंट है, कॉन्ग्रुएंट मतलब इसका साइड भी सेम है और एंगल भी इक्वल्स है, सारे एंगल्स भी इक्वल्स है और साइड भी सेम है। सो एंगल इक्वल है मतलब angle B is equal to angle P होगा। ओके, और इनिशियली हमने जो लिया था angle B is equal to angle E, angle E है triangle डी ई एफ का एंगल ई, सो ये है एंगल ई और एंगल बी है इक्वल, और क्योंकि अभी ए बी सी triangle और D P Q triangle congruent है। कॉन्ग्रुएंट किस लिए है? क्योंकि इसका दोनों साइड इक्वल है, A B equal to D P, A C equal to D Q, और एंगल ए है इक्वल टू एंगल डी। अगर दो triangle का दो साइड इक्वल होता है और एक एंगल इक्वल होता है तो वो triangle दोनों एक दूसरे के कॉन्ग्रुएंट होता है। सो यहाँ पे ए बी सी और डी पी क्यू कॉन्ग्रुएंट है, और कॉन्ग्रुएंट है बोल के सो बी एंगल बी और पी भी इक्वल है। अभी एंगल बी और ई तो इक्वल है ही। ओके, सो हम लिख सकते हैं angle B is equal to angle P is equal to angle E. अभी एंगल बी और पी और ई, पी और ई भी इक्वल है। Okay, so angle B equal to angle P equal to angle E. So angle P और ई क्योंकि इक्वल है, सो पी क्यू और ई एफ पैरेलल है।
P Q, line P Q और लाइन ई एफ पैरेलल होगा, क्योंकि अगर ये एक लाइन है इसके ऊपर सपोज ये दो लाइन है, अगर ये लाइन और ये एंगल, ये एंगल, ये एंगल इक्वल है तो ये लाइन और ये लाइन पैरेलल होता है। ओके, क्योंकि यहाँ पे डी ई के ऊपर ये एंगल और ई एंगल, ये पी एंगल और ई एंगल इक्वल है। ओके, सो क्योंकि पी और ई इक्वल है सो पी क्यू और ई एफ पैरेलल होगा, और पी क्यू और ई एफ पैरेलल है सो हम फर्स्ट थ्योरम से जो बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम है उससे लिख सकते हैं B P divided by P E, नहीं, D P divided by P E equal to D Q divided by Q F. जो बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम से हमें पता चला कि अगर ये लाइन इसके पैरेलल है तो डी पी और पी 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 ई का जो रेशियो होगा डी क्यू और क्यू एफ का रेशियो सेम होगा। ओके, अभी इसको हम रि-, इसका रेसिप्रोकल करके लिखते हैं, P E by D P is equal to Q F by D Q. Okay, Q F by D Q लिखा। अभी हम दोनों साइड को इसका दोनों साइड से वन ऐड करते हैं। So P by D P plus one equal to Q F by D Q plus one. So ये हो जाएगा P plus D P by D P equal to Q F plus D Q by D Q. So P plus D P क्या होता है? P plus D P है D E, D E by D P equal to Q F plus D Q. Q F plus D Q है D F. So D P by D P plus P, D P plus P है डी ई और D Q plus Q F है D F. So divided by D Q. Okay, अभी हम इसको फिर यहाँ से लिख सकते हैं D P by D E is equal to D Q by D F. यहाँ से इसको फिर से रिसिप्रोकल करके लिखा, डी पी ऊपर ले गया, डी ई नीचे कर दिया, यहाँ पे डी क्यू को ऊपर लिखा, डी एफ को नीचे कर दिया। ओके, सो यहाँ से हम डी पी के जगह फिर से लिख सकते हैं ए बी, डी पी के जगह लिख सकते हैं ए बी, क्योंकि डी पी ए बी के इक्वल है, ये हमने पहले ही कंसीडर किया, ऐसे ही कट किया था। ओके, सो डी पी के जगह हम लिख सकते हैं ए बी और नीचे रखे डी, और डी क्यू के जगह हम लिख सकते हैं A C. So A C divided by D F. Okay, A C divided by D F, A B divided by D. अभी हम, अभी हमने ये साइड और ये साइड कैलकुलेट किए, कंसीडर किए। अगर हम एक लाइन ऐसे ड्रॉ करते हैं, ओके, जो कि डी क्यू के पैरेलल, डी एफ के पैरेलल है, नहीं, या अगर इस दोनों साइड को कंसीडर करते, अभी हमने कंसीडर किए ये दोनों साइड, अभी हम इसके साथ बी सी और ई एफ कंसीडर करते हैं और ए बी और डी कंसीडर करते हैं। सो ओके, सो तब आएगा सिमिलरली हम लिख सकते हैं A B by D equal to, तब आएगा B C by E F. ये प्रूफ किया जा सकता है सेम प्रोसेस से, जैसे हमने अभी प्रूफ किया A B by D equal to A C by D F. Okay, ये दोनों साइड लिया, ये साइड और ये साइड। सिमिलरली ये भी प्रूफ किया जा सकता है A B by D is equal to B C by E F. Okay, so ऐसे हम ले सकते हैं। सो फाइनली ये और इसी तरह हम तीनों को अगर एक साथ लिखेंगे तो A B by D is equal to B C by E F is equal to A C by D F. Okay, ये हो जाएगा। सो ये है A B by D, B C by E F, A C by D F. Okay, so ये प्रूफ हो गया कि अगर एंगल इक्वल है तो दो triangle का अगर एंगल्स, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल्स है सारे, सो इनका जो कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का जो रेशियो है वो सेम होगा। ओके, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो सेम होगा।
सो ये है, और कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो सेम है और सारे एंगल्स इक्वल्स है। सो ये दो triangle सिमिलर ट्राइंगल्स है। सो ये है similarity की क्राइटेरिया। इसको बोला जाता है angle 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 criteria, triple A, A A A criteria. Angle similar है, सो हमने प्रूव किया कि इसका कॉरेस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो भी सेम है। सो ये दो triangle and triangle A B C और डी ई एफ इक्वल है।